Hello friends, welcome to a new video. आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे baby doge coin के बारे में। एंड बेबी डोज के ऊपर एक ऐसा ह्यूज न्यूज यहाँ पे आने वाला है एंड जिसकी वजह से यहाँ पे बेबी डोज के ऊपर यहाँ पे एक बड़ा स्पाइक देखने को मिल सकता है। एंड ऑलरेडी अगर आप लोग यहाँ पे देखेंगे 24 आवर्स के अंदर लगभग 400% से एबव यहाँ पे वॉल्यूम के अंदर इंक्रीजमेंट देखने को मिला है। प्लस यहाँ पे अगर मार्केट की आपको देखेंगे तो लगभग यहाँ पे 12% के आसपास जो है मार्केट कैप एंड 12 की सीरीज के अंदर बेबी डोज अभी के टाइम पे ट्रेंडिंग के अंदर चल रहा है। तो क्या कुछ न्यूज है जिसके ऊपर बात करेंगे एंड चार्ट के ऊपर जाके भी थोड़ा सा समझेंगे कि यहाँ पे प्राइस की एक्शन जो है कहाँ तक यहाँ पे जा सकता है। तो ऑल्ट मार्केट कैप जो है लगभग 1.04 ट्रिलियन तक यहाँ पे आ चुका है। मार्केट के अंदर जो डाउन ट्रेंड है वो अभी भी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ओवरऑल बेबी डॉज के ऊपर यहाँ पे क्या कुछ न्यूज आने वाला है, तो सबसे पहले यहाँ पे सबसे जो बड़ी अनाउंसमेंट एक होने वाला है वो होने वाला है काल के दिन 4 सितंबर को। एंड ये जो होने वाला है सीक्रेट एआई प्रोजेक्ट के ऊपर ये लोग यहाँ पे अनाउंसमेंट करने वाले हैं। नेक्स्ट अगर आप लोग यहाँ पे देखेंगे बेबी डॉज की जो 1 सितंबर को यहाँ पे एक जो बड़ी बर्निंग है वो यहाँ पे हुआ है 70 ट्रिलियन तक यहाँ पे जो बर्निंग है वो यहाँ पे baby doge coin के ऊपर हुआ था। एंड उसका इफेक्ट भी आप लोग को अभी के टाइम पे थोड़ा बहुत देखने को मिला है। एंड यहाँ पे देख सकते हैं जो बेबी डॉज की ट्विटर हैंडल के ऊपर इन्होंने 4 सितंबर को यहाँ पे एक बड़ा अनाउंसमेंट की जो है उम्मीद ये लोग यहाँ पे कर रहे हैं, मतलब यहाँ पे कोई रिवल नहीं किया है। टॉप ट्रेंडिंग कॉइन के अंदर अब अभी के टाइम पे अगर आप लोग देखेंगे बेबी डॉज कहीं ना कहीं जो है एक अच्छा खासा मुकाम पर यहाँ पे चल रहा है। तो टुमारो मतलब काल के दिन यहाँ पे अनाउंसमेंट होने वाला है, तो हो सकता है इसके ऊपर कोई बड़ा अनाउंसमेंट, तो आप लोग को इसको भूलना नहीं चाहिए।
एंड फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे जो बड़ा बर्निंग है 5 क्वाड्रिलियन की, यहाँ पे एक बड़ा अनाउंसमेंट हुआ है, तो इसके बारे में भी आप लोग को यहाँ पे थोड़ा बहुत ध्यान रखना है।
पहले हम यहाँ पे थोड़ा बहुत समझे तो यहाँ से देखिए वॉल्यूम के अंदर एक अच्छा खासा इंक्रीजमेंट हम लोग को देखने को मिला है। एंड यहाँ पे चार्ट की बात करें, देखिए अगर आप लोग पहले से इसको थोड़ा सा होल्डिंग कर रहे हैं, क्योंकि बहुत पहले तो आप लोगों ने शायद बाय नहीं किया होगा, बहुत पहले से आप लोग इसको होल्डिंग करके रखे होंगे, क्योंकि हम लोग यहाँ पे इसके ऊपर ज़्यादा वीडियो इसलिए नहीं बना रहे क्योंकि ये थोड़ा बहुत जो है जो कंसर्न इसके ऊपर चल रहा था जिसके ऊपर हमने बात भी किया था, तो यहाँ पे वीडियो नहीं बना रहे थे। लेकिन यहाँ पे कुछ एआई मॉडल के ऊपर ये लोग अगर यहाँ पे काम करें तो आने वाले दिनों के अंदर इसके अंदर ग्रोथ भी हम लोग को देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहले यहाँ पे चार्ट की बात करें तो देखिए यहाँ पे जो बाइंग जोन है वो लगभग 10 की सीरीज पे आप लोग एक बाइंग कर सकते हैं, लेकिन ये जो है पूरा डाउन ट्रेंड के अंदर बॉटम जोन के अंदर यहाँ पे अगर मिले तो आप लोग बाय कर सकते हैं। लेकिन अभी के टाइम पे देखिए एक जो पंपिंग हम लोग को देखने को मिला है लगभग यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे 13 की सीरीज तक यहाँ पे आ चुका है। तो यहाँ से देखिए अगर एआई के अंदर ये एक बड़ा अनाउंसमेंट कुछ करते हैं तो इसका जो प्राइस है लगभग यहाँ पे 19 सीरीज तक आप लोग को जाता हुआ देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पे जो है एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन यहाँ पे बना हुआ है। एंड फिबोनाची लेवल अगर आप लोग यहाँ पे देखेंगे एक जो सेलिंग टारगेट है आप लोग यहाँ पे 15 की सीरीज तक आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। एंड यहाँ पे ट्रेंड लाइन की बात करें तो इनका जो ट्रेंड लाइन है वो यहाँ पे 15 तक बन रहा है, जहाँ पे आप लोग एक प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। एंड अगर आप लोगों ने यहाँ पे कहीं डाउन ट्रेंड में बाय किया है तो मेरे हिसाब से ये जो जोन है लगभग 15 की सीरीज तक आप लोग यहाँ पे एक देख सकते हैं। अगर बेबी डॉज को आप लोगों ने होल्ड किया है तो बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे शायद इसको होल्डिंग नहीं किया होगा, बहुत ऊपर यहाँ पे बाय किया होगा एंड इस बटम जोन के अंदर बहुत कम लोग यहाँ पे होल्ड किए होंगे। एंड जो लोग पहले से इसको होल्ड करें तो आप लोग को यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, न्यू एंट्री इसके अंदर नहीं लेना है। जो भी आप लोग के पास में जो कॉइन पड़ा है अगर आप लोग चाहे तो यहाँ पे काम कर सकते हैं। एंड वो क्या है कि यहाँ पे अगर 19 की सीरीज तक यहाँ पे थोड़ा सा बेबी डॉज के अंदर हाइप देखने को मिलता है या तो इससे भी ऊपर अगर चला जाता है तो आप लोग थोड़ा सा यहाँ पे सेलिंग करके आप लोग के पास में जितने भी टोकन है उसको थोड़ा सेलिंग कीजिए। एंड थोड़ा सा अगर यहाँ पे डाउन ट्रेंड के अंदर आता है तो फिर से आप लोग बाय कीजिए, ताकि आप लोग का जो भी टोकन आप लोगों ने होल्ड किया है जो भी रेंज के अंदर वो थोड़ा सा एवरेज आउट होकर आप लोग का एक एवरेज के अंदर यहाँ पे आ जाए। तो आप, तो आप लोग अगर बेबी डॉज के अंदर एंट्री है तो आप लोग इसी हिसाब से थोड़ा सा चल सकते हैं। एंड इस चैनल के ऊपर अगर पहले बार कर रहे हैं विजिट तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई भी बड़ा अपडेट यहाँ पे आता है तो जिसके ऊपर हम लोग यहाँ पे लेके आते रहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स।